हेलो फ्रेंड्स, अभी मैं बैच ले रहा था तो बीच में कुछ अपडेट्स आए हैं। जो नवंबर का एग्ज़ाम है वो एज इट इज़ होने वाला है। जिन जिन बच्चों को कोविड की वजह से प्रॉब्लम है उनके एग्ज़ाम्स अब जनवरी और फरवरी के मिड में भी कंडक्ट किए जाएंगे। दूसरा अपडेट मेरे पास है कि अगर आप नवंबर में एग्ज़ाम देते हैं और अगर आप पूरा पूरा एक ग्रुप दे देते हैं देन आपको कोई हेल्थ इश्यूज आता है तो पूरा एक ग्रुप उसमें माना जाएगा, वो आगे आपको फिर से एक ग्रुप देने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने सिर्फ दो पेपर दिए हैं और आपका फिर कुछ हेल्थ इश्यूज आता है, आप आगे कंटिन्यू नहीं करना चाहते, कुछ आप ऑप्ट आउट करना चाहते हैं, तो वो दो पेपर आपको नेक्स्ट एग्जाम में फिर से देने पड़ेंगे, वो कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा। ठीक है, तो ये दो अपडेट्स मेरे पास थे। सो आई होप आप जो भी डिसीजन लेंगे वो सही होगा। तो फ्रेंड्स, मेरा इतना ही कहना है कि अगर आप एग्जाम्स के लिए तैयार हैं और अगर आपको कोई हेल्थ इश्यूज नहीं है तो आपको एग्जाम्स बिल्कुल देना चाहिए और आप बिल्कुल स्किप करने का मत सोचिए, क्योंकि लाइफ में बहुत अनसर्टेनिटी है। कल क्या होगा, क्या-क्या डिसीजंस और आएंगे किसी को नहीं पता, बट डेफिनेटली आप इसे फेस कीजिए, इस चैलेंज को फेस कीजिए। आई विश कि आपको वो ताकत मिले ये सारी सिचुएशन को फेस करने का, बिकॉज ऐसी दुनिया, ऐसी अनसर्टेनिटी की दुनिया शायद किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी। बट अगर आप एग्जाम के लिए तैयार हैं, even if you are 60% prepared, अगर 100% भी नहीं, अगर आप 60% भी प्रिपेयर्ड हैं, 50% भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर्ड हैं, तो आपको एग्जाम देना चाहिए, प्रोवाइडेड आपको कोई हेल्थ इश्यूज नहीं है तो। ठीक है friends, thank you very much and wish you all the best for your exams. Thank you so much.